हलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू एवर्ग्रीन बुटीक और आज मैं आपके लिए लेके आई हूं सेल वीडियो और इसमें सारे ही पीसिस आपको डिसकांटेट प्रैस में मिलने वाले हैं इसमें आपको इंडियन पीसिस सूर्स भी मिल जाएंगे और पकिस्तानी ओरिजिनल भी मैंने मिक्स अप करके ये वीडियो बनाई है और काफी प्यारे प्यारे सूर्स है इसमें उमीद करती हूं पसंद आएंगे आप लोगों को लेकिन प्लीज ये आगे मत बोलिएगा नेक्स्ट वीडियो में कि इसमें भी हमें यही प्रैस दीजेगा क्योंकि ये इसम कलेक्शन करके मैं अपलोड करती हूं तो उमीद करती हूं पसंद आएगी लेकिन प्लीज प्रैस कंपेर ना करेगा आज वाली वीडियो का नेक्स्ट न्यू कलेक्शन से कि नहीं हमें ये भी इसी प्रैस पर चाहिए क्योंकि ये सेल वीडियो है मैं बार बार मैं आपको ये शिफॉन से ही स्टार्ट करती हूं इस तरह का शिफॉन के उपर रेशियम वर्क है और उस पर हैबी हैंड वर्क हुआ है प्रैस आपको इस्क्रिन पर मेंशन हो जाएगा थ्री पीसिस ये कंप्लीट सूट है बॉटम के साथ बॉटम मैंने प्लेन हटा दिया है साइड कर दिया है अब मैं आपको खाली शोर्ट दिखा रही हूं क्योंकि काफी सारे सूट से लैंडी हो जानी है वीडियो इस बार सब्रेंखबी देखें ये बैक साईड के उ पर इस सथरा से बूटी आएगी और फ्रन साईड हवी हेंड वाक के साथ ये इसका फ्रन साइड है जो के हैवी इसा इसकीम इसका सब्सक्रेंग यह प्रॉक्स 29 है जहां तक इसकी अम्रोईड्री आ रही है तो साइज इसका ऐसे 56 तक स्टेज्ट हो जाएगा और साइड में यह स्लीव का स्टफ अलग है स्लीव के स्टफ की विर्थ 15 है फ्रंट बैक फुल विर्थ था इस स्टफ की तो इसली किसी भी साइज में स्टेज्ट हो जाएगा यह अब मैंने आपको यह दिखा दिया वर्क आप चेक करने किस तरह का वर्क है हेवी हैंड वोक है इसके उपर चीक है बोटल ग्रीन शेट कलर है कुछ यह और दुपटे पर ऐसे बॉर्डर आएगा बीच हें बुट्टी आएगी तो यह आज का हमारा सूट नंबर वन हो गया है अब इसी का मैं आपको एक और शेट दिखा रही हूं कि यह पीच कलर है यह प्रंट साइड है कि फुल रिश्यम वर्क के उपर आपको हैंड वर्क मिलना है इस तरह यह हैंड वर्क आ गया साइड में यह स्लीव का स्टफ आ गया और बैक साइड के उपर बुटे आने हैं लैंध फुल हो जाएगी आपका इसमें पॉटी एट इसी ली आइटिंग हो जाएगी फिर भी मैं इक बर मेजर कर दे रही हूं कितनी लैंध आ रही है इसके लैंध 53 है इस चप की लैंध तो इस टोके इसीली 48-47 तो हो जानी है विदावट एणी लटकन या टिसल्स कुछ भी तो यह आप देखें यह स्टफ हो गया और यह इसका ऐसे दुपट्टा आ जाएगा बॉडर आना है बीच में बुटे आने है यह सूट नमबर टू हो गया है यह देखें यह डाक फिरोजी कलर कर सूट है कंप्लीट है थिरी पीसिस है यह बॉटम का स्टफ है और फॉल रेशम और फीकुएंस एम्डॉइड इट शिर्ट है शिफॉन स्टफ शिर्ट है यह फ्रैंट साइड है लटकन लगी है शिर्ट के उपर और यह फ्रैंट आपको इसका बैक साइड दिखाती हूं यह बैक साइड का बॉटर है फूल बैक साइड के उपर भी बूटी आ रही है तो यह बैक साइड हो गया यह इसकी sleeves हो गई, heavy embroidered sleeves है और दुपट्टा भी बहुत ही खुबसूरत है two side cut work है, आपको कुछ कराना नहीं है जैसे कुछ दुपट्टों में रहता है, cutting करानी है यह already cut work हुआ है यह lengthwise embroidery है, बीच में booty है two side lengthwise embroidery है, बहुत ही खुबसूरत सूट और आपको मिलने वाले है आज यह discounted price के उपर तो अभी मैं इसे sight कर रहे हूँ यह देखें, यह maroon color का suit है ratio more sequence work के साथ यह भी discounted price पर है यह इसका front side है इसकी length 40 तक होगी, 41 तक बहुत landy suits नहीं है फिर भी मैं एक बार check कर ले रही हूँ क्योंकि आप लोग order करते हैं फिर बाद में कुछ confusion रहता है कि land short थी या यह मैं जबके सारे suits की बता देती हूँ जो मुझे लगता है कि नहीं यह short होने वाला है 43 है इसकी length stitch होके easily 40 तक हो जाएगी और यह इसके bottom का stuff है यह sleeves है और यह दुपटा आ गया ठीक है अभी मैं इसे भी side कर रहे हूँ यह मैं आपको gown दिखा रही हूँ यह three pieces है इसमें inner नहीं है आज plazo है, gown है और दुपटा है और यह भी discounted price पे मिलने है यह इसका plazo है embroidered है यह नीचे बाट यहाँ पे पाइचे पे ठीक है और यह दुपटा आ गया शिफॉन में दुपटा है four side आपको papin मिलेगी two side length wise यह heavy embroidery है बीच में इस तरह से बेले बनी भी है यह दुपटा महंदी green color है यह यह इसकी sleeves आ गई sleeves attached नहीं है इसमें यह frock है कुछ इस तरह और पैक्टे भी heavy embroidery है यह pre size में है यह excel size में है और इसका दूसरा shade यह आ गया है पेस्टल पीच सा color है यह तो यह यह दोनों गाउन मैंने आपको दिखा दिए यह पुपल कलर का सूट है यह तवकल गुल रुक का सूट है यह इसके बॉटम का इस्टाफ आ गया पहले बैक्साइड चेक कर लें यह बैक्साइड का बॉडर है और यह सब गुटी है एंब्रोइड बैक्साइड पे वर्क है बैक्साइड के उपर भी और यह फ्रंट साइड के उपर लटकन है इस तरह और रेश्यम के साथ सीक्वेंस वर्क है डाक जामुनी सा कलर है यह स्लीव के उपर इस तरह से मल्टी कलर यह एंब्रोइड्री है और नैट और और कैंजा में दुपट्टा है इसका हेवी एंब्रोइड्री दुपट्टा है लटकन्स लगे हैं पहले से यह दुपट्टा आ गया इसका तो यह सूट नंबर फाइफ हो गया है आज का यह मर्यम्स का गोल्डन सूट है गोल्डन एंड ब्राउन शेड में शिपॉन स्टफ पर ही है और रोसल्प में इसका बॉटम आ गया यह यह कि यह बॉटम का इस्टफ है दुपट्टा मैं आपको बार में दिख रहा हूंगी यह बैक साइड है इसकी यह बैक साइड पर एंब्रोईडरी आ रही है बॉडर आ रहे है उपर तक यह सब बूटे है यह फ्रंट साइड है फ्रंट साइड के उपर हैवी जरी रेशियम से वर्क है और सीक्वेंस से फुल जाल वर्क है इस तरह बहुत फाइन एंब्रोईडरी है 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 हैंड वोक में एकलाइन के लिए पैच है फिर यह स्लीव के लिए स्टफ है और यह इसके पैचेज आ गए यह एक्स्ट्रा पैचेज है दामन के स्लीव और बैक साइड के लिए तीन पैचेज है इसमें अब आप यह देखिए दुपट्टा नेट में दुपट्टा है एंड्रोईड और यह इसके पल्लू लगने है दुपट्टे पे यह टू साइड दोनों साइड लिए पल्लू बैड हो जाएंगे तो हैवी दुपट्टा हो जाएगा तो यह गोल्डन और ब्राउन शेड में मर्यम्स का सूट है तो अभी मैं इससे भी साइट कर रहे हूं अब यह आगा नूर का कुरता दुपट्टा है यह भी ओरिजिनल है और मेडियम साइज है यह बोटल ग्रीन कलर के साथ महंदी ग्रीन कलर कंट्रास्ट है यह हैवी ओरिजिनल पीस है यह बिल्कुल यह स्लीट के उपर बॉर्डर है और इसकी वर्त आ रहे है क्योंकि यह एम साइज है तो टुइंटी पॉइंट फाइफ है फॉर्टी वन है प्रॉक्स और लैंट इसकी 38 है और हैवी अम्रॉइडि डुपट्टा है यह दुपट्टा है यह दुपट्टा है बॉर्डर आ रहा है इस तरह से और पूरा जाल वर्क में। आपको यह बॉर्डर मिलेगा और फुल पट्टे पर यह जाल वर्क मिलना है बुटिल ग्रीन और मेहंदी ग्रीन कलर कंट्रास्ट है कि यह डिजाइन नम्बार इधिंग 7 हो गया है आज का अब इसी में मैं आपको यह दिखा देथी हूं थ्रेड वॉक वाले यह आप लोगों के देखीवे हैं इसude कि देखें यह फ्रांट साइड है यह कोता दुपट्टा है यह उसका फ्रांट साइड है थ्रेड और सीक्वेंस वर्क हो रहा है ये इस तरह से ये front side हो गया back side पर ऐसे बूटे आने है ये full back side है ये sleeves पर work आगया और ये दुपटा है इस तरह ऐसे दुपटे पर work आएगा black के उपर white work है ये तो ये design no.8 हो गया है अभी मैं इसे भी side कर रहे हूँ अब ये भी थ्रेड वोक में है ये मरून कलर है ये फ्रन्ट साइड है ये फुल थ्रेड वरक है हात का काम है मुलतानी थ्रेड वोक है काफी लोग बोर्ड रहे थे कि आप इसी सेल में लेके आयए डिसकाउंट में लाइए ये स्लीव्स पे वर्क आ गया इसके और ये बैक साइड का बूटा है और अब मैं आपको दुपटा दिखा देती हूँ ये दुपटे का बॉडर और दुपटे पे इस तरह से बूटे आने है ये दुपटे का वर्क आ गया ये डिजाइन नमबर नाइन हो गया है मरून कलर ये भी थ्रेड वोक में है मुलतानी थ्रेड वोक में ये यलो के उपर रैड ग्रीन और नेवी ब्लू कलर से वर्क हो रहा है ये देखें ये इस तरह से वर्क है इसके उपर बैक साइड पे बूटा है और ये स्लीवस पे वर्क आ गया स्लीवस पे बूटा है और दुपटे पे इस तरह से बूटे आने है ये दुपटे का वर्क हो गया तो ये आज का ड्रेस नंबर टैन है अब आप ये देखें ये मुकेश वर्क और थ्रेड वर्क है ये फुल वर्क आ रहा है इस पे लखनवी वर्क जैसे होता है कच्चे टाके वाला काम ये वो काम है और उसके साथ ये पूरा मुकेश का काम हो रहा है मजेंटा कलर है और उसके उपर पीच कलर और ब्लू कलर से वर्क है ये फ्रन्ट साइड हो गया शोट का और ये बैक साइड के ऊपर हलका सा ये बूटा बना है इस तरह और ये स्लीव्स पे वर्क आ गया दुपटे पे इस पे बूटे है ये दुपटे पे बूटे आ रहे है तो ये मैंने आपको कचे टाके वाला एक सूट दिखा दिया मुकेश वर्क के साथ इस वीडियो में आपको सारे मिक्स अप करके सभी विराइटी में जाएगी मैंने कोशिश किये मैं सभी तरह के सूच लेकिया और स्कॉंटे प्राइस पे ये देखें ये भी कचे टाके का काम है ये औरेंज कलर है उस पे सल्फ औरेंज कलर और रैड कलर से वर्क है सब हाथ का काम है ये ये बैक साइट पे वर्क आ गया और दुपटे पे ऐसे बूटे आने है ये दुपटे पे बूटे आने है इस तरह से तो ये आप थ्रेड वर्क वाले सारे पीसेज मैंने आपको दिखा दिया आजके अब मैं आपको इंडियन पीसेज दिखाना शुरू करती हूं इंडियन में ये देखें कि ये लैमन कलर है सामी क्रेप है ये स्टफ और इसके उपर साल्फ एम्ब्रोईडरी है थोड़ा मैं खरीब से दिखाती हूं आपको ये देखें हैं इस तरह से रेशम और सीक्वेंस से अब्रोईडरी है और निकलाइन के उपर दपका और जर्किन वर्क है ये निकलाइन पर देखें तो ये फ्रंट साइट के उपर वर्का रहे है इस तरह और इसकी विर्थ मैं बता दूं ये ये 26 इसकी विट्थ है और लैंथ इसकी 47.5 है बॉट्म अने स्टेज्ट है इसमें और प्यो शिफॉन में दूपट्टा अब ये भी मैं साइट कर रहे हूं यहां से अब इंडियन सूट से स्टार्ट हो गया है सारे अब ये देखें ये सिल्क बनार्जी स्टफ के उपर है ये सब सेल्फ विविविंग है फ्रन्ट साइट के उपर ये जितने हैं सब बनार्जी सेल्फ विविविंग है लैंट एप्रोक्स 48-49 है वेर्थ होई काफी है इसकी फिल भी मैं एक बार मेजर कर देती हूं 27 बर्ट है और नेकलाइन पर हैंड वर्क हुए बहुत ही खुबसूरत निलकी वर्क है थ्रेड वर्क है कुंदन वर्क है ये नेकलाइन पर वर्क आ रहा है प्योर स्टफ है प्योर शिफॉन दुपट्टा है इस पर सीक्वेंस वर्क हुआवा है और प्योर शिंटूर में आपको बॉटम मिल रहा है थ्री पीसिस कंप्लीट सूट है और स्लीव के उपर ऐसे कि यह चेंपा लेस लगी है अभी मैं इसे साइट कर रहे हूं और दामन पर यह पाइपन है अब यह सूट है कुछ मस्टर्ड कलर है उसके साथ औरकेंजा गोल्डन शेट दुपट्टा है एम्डूइड यह अनस्टेज़ट है यह फ्रेंट साइड है जो रेशम और सीक्विंस के साथ एम्डूइड हो रही है और इसकी वेट में फिर भी आपको एक बार बता दे रही हूं कितनी वेट आ रही है यह 29 है लैंग फुल है इसकी बॉडर आ गया यह शोट के उपर और इसमें सिल्क स्टफ ही बॉटम है यह सिल्क का ही बॉटम मिल रहा है आपको और और कैंजा दुपट्टा है है वी एम्डूइड दुपट्टा इस तरह से आप लोग प्लीज स्क्रिंशॉट्स लेते रहेगा अब इसी का एक और शेड़ है यह ग्रीन शेड है यह देखिए इसका बॉटर आ गया प्रेश्यम और सीक्वेंस के साथ वर्क आ रहा है और यह इसका सिल्क में बॉटम आ गया फुल इस्टफ है बहुत फाइन क्वाइलिटी सिल्क है शोट का भी और बॉटम का भी दुपट्टा भी बहुत सॉफ्ट और प्रकेंजा है और हैबी एम्रोइड है इस तरह से इस पर एम्रोइड हो रही है और फुल लैंध्व में दुपट्टा है इस टॉल टाइप नहीं है इस तरह दुपट्टा मिल रहे है अब यह चंदेरी सर्फ के उपर सूठ है क्यां यसे इससनां को वह है दपका विर्ण वर्क हो रहे है सिक्वेंस वर्क के प्योशन टून और शिफॉन में दुपट्टा है इस तरह कि और यह अन इस्टिज्ट है यह दिखिए इस पर ऐसे वर्क है यह सीवेंस और रेशम व्क ए और बीच में नेकलाइन नहें और टू साइड ये इस तरह वर्क का रहा है सीक्वेंस के साथ बीच में पैनल पर ये मिडर वर्क है ये इसके बॉटम का स्टफ आ गया और ये दूपट्या आ गया फोर साइड रैड कलर पाइपन के साथ निकलाइन के उपर रेशम यूज हुआ है तो फोर साइड दूपट्य पर पाइपन है ये भी नॉन कैटलॉग इंडियन सूट है प्योर स्टफ में है अब मैं आपको ये रापने का दिखा रही है अच्छे सारी सूट आपको डिसकाउंटर प्राइस में मिलने हैं ये सूट है ये लो कलर का यह आपने काफी वीडियो में मेरे देखा होगा बहुत डेमांडिंग से ये काफी सारे मल्टी कलर थे इसमें ये इस तरह है देखें ये सब अम्रॉइडरी और ये आपको जितना भी शोड़ा है ये सब रेशियम से अम्रॉइडरी है ये मूती लगे हैं यहां इस तरह और ये स्लीप्स पे वर्क है है ये अम्रॉइडरी स्लीप्स है एक येने क्लाइन के लिए पैज भी मिल रहा है ये बॉटम का पैज है ये बॉटम पे यूज होना है और अब मैं आपको दुपट्टा दिखा दूँ ये दूपट्टा भी एवे एंप्रॉइड है यहां कट वग हो जाएगा ये कंगूरे आपको शू हो रहे होंगे और वन साइड यह आपको दो बॉडर ये स्थरह से बॉडर है यहां से कट होके यह पहले jay वाला पात जाज़ोग पढलु पे यह सट उप्लु पे pieces से दुपट्टा हो जाएगा हैवी दुपट्टा हो जाएगा यलो कलर में सूट है यह भी आज आपको बड़ी ही रिजनेविल प्राइज में बलने वाला है अब यह है जॉजट इस्टफ पर और सर्क में दुपट्टा है डिजीटल प्रेंट यह वाले सूट अभी जो मैं आपको दिखा रही हूं यह पकिस्तानी के इंजियन रैप लिक रहे हैं और इसमें इनर बॉटम कम्प्लीट आता है यह शोट का इनर और बॉटम का स्टफ हो गया और यह फ्रन्ट साइड है कि फॉल रेशम वर्क है इसके उपर यह मैं आपको फ्रन्ट दिखा रही हूं और साइड में यह स्लीव्स है इसकी यह इसका पैच आ गया बॉटम का और यह सल्व के स्टफ दुपट्टा है यह दुपट्टा आ गया यह स्टरा से सूट है कि अब यह कुछ किसिस कर्मा के हैं यह डिफ्रेंट डिजाइन है तो यह मैं आपको दिखा देरी बिखेल में लाइट फिरोजी कलर है सल्क स्टफ है प्योर शेंटून में बॉटम है और यह देखे मसलेन कॉट्टन दुपट्टा है मसलन इस्टफ है और उस पर हैवी एम्ड़ोइडरी है रेश्यम के साथ और सीक्वेस के साथ और यह आपको फोर साइट पाइपन मिलेगी यह तरह दुपट्टे पर एम्ड़ोइडरी है अभी अमरेड़ हका ईए दूपत्टा में दिखा दिया मैंने आपको और अब आपको शोत दिखा रही जो अब ये शोत को फ्रंट साइड है ये बनार्सी बनरार से में तुर विभन में है ये प्रन्ट साइड बनार्सी बाइकब आपको इसमें प्लेन मिलना है उस लिफ का स्टफ भी प्लेन है तो यह फिर ओजी कलर हो गया और यह सूट का डिजाइन इस तरह है यह कर्मा का सूट है तो अब इसी के मैं आपको और सूर्ज दिखार हूं पर वह डिजाइन डिफरेंट है यह भी आज डिसकांट प्राइस प इस तरह से है शेट बनार्सी है दुपट्टा और केंजा है और बॉटम पर एम्रोइडरी आएगी यह प्योश इंटून स्टफ पर बॉटम है जिस पर यह एम्रोइडरी है यह आप इसमें शलवार या प्लाजो या पैंट कुछ भी अपने अकॉर्डेंग स्टिच करवा सकते हैं स्टफ दिया वह है यह इसकी शोर्ट आ गई बनार्सी स्टफ में डिजाइन आप चेक कर ल है कि ही निकलाइन है अजै कि और और चैन्जा में इसका दूपट्टा है सॉफ्ट और चैन्जा वह स्टॉफ्ट और ऺंजा है यह दुपट्टा आ गया ग्रीन मरून सर pref Details घ्ये बोट्म और ये इसका केटलोग पिक है अब इसी के मैं आपको और शेड दिखा दे रही हूँ ये औरेंज और ग्रे कलर है ये बॉटम का इस्टा ये इसका दुपट्टा और ये शोट का नेकलाइन है इस तरह से बना रसी डिजाइन है ये कुछ और ये इसका केटलोग पिक है तो अब इसे मैं साइड कर रहे हूँ आप लोग प्लीज स्क्रेंशॉट्स लेते रहेगा जिसे भी ओर्डर करना है अब ये ग्रीन एंड गोल्डन कलर कंट्रास्ट में हैं ये इसके बॉटम का इस्टफ है ये दुपट्टा है और केंजा में शोट में इसके आपको उपन करके दिखा दे रहे हूं क्यूंकि कुछ पैनल पैटर्न है बूती नहीं है ये शोट का डिजाइन है चीक है और ये कटलॉग पिक है इसका अब ये देखें ये ब्राउन कलर और उसके साथ बोटल ग्रीन कलर दुपट्टा है इस तरह से ये बॉटम का इस्टफ है एमरोइडेड है ये ये शोट है फ्रेंट साइड है ये सब बनारसी विविंग में है और इसमें इस सारे ही सूच में आपको स्लीप का इस्टफ अलग मिल रहा है बैक आपक्साइड का अलग फ्रेंट अलग तो किसी भी साइज में इजिली स्टिज्ट हो जाएगा और यह दुपट्टा आ गया और यह इसका केटिलॉग पिक है कर्मा की सूट्स है यह ठीक है तो आज मैंने आपको काफी सारे सूट्स दिखा दिये हैं तो अभी किसी को को भी ऑडर करना है तो प्लीज स्क्रीन शॉट्स लें और वाट्सप पर सैंड कर दें वाट्सप नमबर आपको स्क्रीन पर शो जाएगा और डिस्क्रिप्शन में भी रहता है और थैंक यू फॉर वाचिंग एवर्ग्रीन बूटीक टेक कियर अलाहाफेज